नमस्कार दोस्तों मैं पुकेश रामटे के पेशे से एक प्रिंसिपल आज जो जवलंत विशय चल रहा है कोरोना जिस कोरोना ने पुरी दुनिया को खिला के रख दिया है इतली, अमेरिका, फ्रांस, इंग्लेंड जैसे देशों को भी डरा चुका है पुरी दुनिया इस कहर से सहम चुकी है और उसी कोरोना ने हमारे भारत में भी कदम रखा है कई निस चैनल्स यहाँ वहाँ कोरोना ही कोरोना की निउस चल रही है जो ये वो निउस बताते है लेकिन आज मैं एक प्रिंसिपल होनी के नाते स्पेशल श्कूली बच्चों के लिए एक छोटा सा कर देश लाया हूँ है, लेकिन इसके साथ ही आप लोगों को बहुत कुछ बातें शीखनी हैं, परिक्षाय रद्ध होगी इसका मतलब यह नहीं है कि हमें पढ़ना नहीं है, लेकिन अलग तरीके से पढ़ना है, इसका माँ आप लोगों का समझाने वाला हूँ, जैसे छोटे बच्चे रहते हैं primary, pre-primary के बच्चे ये अपनी कलाओं को अपने गुनों को drawing, craft के माध्यम से आगे ला सकते हैं, उसके अलावा अपनी handwriting सुधारने के लिए भी वो कोशिश कर सकते हैं, रोज 10-5 line English की, 10-5 line Hindi की लिखकर वो अपनी handwriting को सुधार सकते हैं, parents भी अपने के लिए में specially कहना चाओंगा, कि अगला साल उनके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, मेरे किसाब से बहुत सारी स्कूलों ने 10-5 के बच्चों को किताबे आल्रेडी पहुचा दिये, तो उन्होंने अगले साल के लिए इस समय का सदूप्योग करके उनको, उन किताबों को प तो वो भी स्वाल हो सकती है, आप पढ़िए, अपने तरीके से पढ़िए, अभी कोई समय की पाबंदी नहीं है, किसी टीचर की डाट पढ़ने का कोई है नहीं, अपने मन से पढ़िए, जितना अच्छे से पढ़ सकते हैं, उतना आप पढ़िए, और एक बात ध्यान रख कि गवर्मेंट ने जो लियम बनाए है उनका पालन करिए घर में रहिए सुरक्षित रहिए धन्यवाद